हेलो एवरीवन, मेरा नाम राजीव है और इस वीडियो में हम लोग एरे स्टार्ट करने जा रहे हैं। ये जो मेरा वीडियो है ये कोई भी स्टूडेंट हो, चाहे आईसीएसई बोर्ड टेंथ का हो या इलेवन ट्वेल्थ या फिर आप ग्रेजुएशन कर रहे हो या आप जावा में एरे सीखना चाहते हो, सबके लिए है। ओके, सो एरे क्या होता है? सो सिंपल अगर एरे का मैं डेफिनेशन लिखता हूँ, so array is a data structure, array is a data structure which is used to store multiple values, to store multiple values of homogeneous type, of homogeneous type. I know अब शायद बहुत लोगों को डेफिनेशन समझ में नहीं आया होगा, बट इसे कंफ्यूज मत होना। सबसे पहले होमोजीनियस वर्ड का मतलब होता है एक जैसा, ठीक है। और डेटा स्ट्रक्चर क्या होता है? बेसिकली डेटा को अरेंज करने का तरीका। सो एरे कुछ और नहीं, सिर्फ डेटा को अरेंज करने का एक तरीका है, एक वे है, ठीक है। सो डेफिनेशन में क्या दिया है? Array is a data structure which use to store multiple values of homogeneous type. So array एक डेटा स्ट्रक्चर है, ठीक है, जिसमें हम मल्टीपल वैल्यूज को स्टोर कर सकते हैं, रख सकते हैं, ठीक। I hope definition clear हो गया होगा। तो अब मैं एक एग्जांपल देके आपको बताता हूं, ठीक है। जैसे सपोज मान लो आपको 10 स्टूडेंट का मार्क्स स्टोर करना है, ठीक है। टोटल स्टूडेंट हमारे हैं 10 जिनका मार्क्स स्टोर करना है। तो विदाउट एरे कैसे कर सकते हो? अगर इस प्रोग्राम को विदाउट एरे करना हुआ तो 10 वेरिएबल लेने होंगे, जैसे I N T A comma B comma C comma D, इस तरीके से आप 10 वेरिएबल ले सकते हो, उसमें स्टोर कर सकते हो। बट ओके, अगर 100 स्टूडेंट का मार्क्स स्टोर करना है तो, 1000 स्टूडेंट का मार्क्स स्टोर करना है तो ऑब्वियस सी बात है अब इतने वेरिएबल्स नहीं ले सकते हो, ठीक है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के तरीके और भी हैं और उसमें से एक तरीका है एरे। हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक एरे क्रिएट करेंगे। अभी मैंने डेफिनेशन में क्या बताया कि एक एरे में हम मल्टीपल वैल्यूज स्टोर कर सकते हैं, बट वो सारे वैल्यूज सेम होने चाहिए, सिमिलर टाइप के। मतलब वो 10 वैल्यू या तो इंटीजर हो, या तो पॉइंट वाले नंबर्स हो, या तो स्ट्रिंग हो, या तो कैरेक्टर हो। ओके, सो सपोज 10 स्टूडेंट हैं, उनका मार्क्स कुछ ऐसे है, 10 नहीं 5 ले लेते हैं, 5 स्टूडेंट हैं और उनका मार्क्स है सपोज 15, 18, 2, then 19 and 12। ये 5 स्टूडेंट का मार्क्स है, आउट ऑफ 20 है, इसको हमें स्टोर करना है, ठीक। तो किस तरीके से एरे में स्टोर करेंगे और एरे बनाएंगे हम कैसे? तो देखो सिंपल है, मैं यहाँ कमेंट में लिख दे रहा हूँ Creating an array. So किस टाइप का ये जो हमारे पाँच मार्क्स हैं जो एरे में स्टोर करना है वो इंटीजर हैं। तो एरे देखो जैसे वेरिएबल का टाइप होता है ना, सपोज अगर यही पाँचों मार्क्स तुम्हें वेरिएबल में स्टोर करना होता तो तुम पाँच वेरिएबल लेते इंटीजर टाइप का, I N T A comma B comma C comma D comma E, ठीक है। और फिर तुम मार्क्स स्टोर कर सकते हो, जैसे तुमने ए में 15 स्टोर कर लिया, देन बी में 18 स्टोर कर लिया, देन सी में 2 कर लो, देन उसी तरीके से हम डी में 19 कर सकते हैं, देन 12 कर सकते हैं। बट अगेन ये बहुत लेंदी तरीका है, इसीलिए हम एरे का यूज कर रहे हैं। तो जैसे वेरिएबल का टाइप होता है, अगर वेरिएबल में इंटीजर स्टोर करना है तो वेरिएबल का पहले आईएनटी लिखोगे, उसी तरीके से एरे का भी टाइप होता है, ठीक। तो सपोज हमने एरे का नाम ले लिया मार्क्स, और एरे में किस तरह का डेटा स्टोर करना है, इंटीजर टाइप का, तो एरे के पहले हम लिखेंगे आईएनटी, एरे का टाइप। ओके, अब कंप्यूटर को कैसे पता चलेगा कि ये मार्क्स जो है एक एरे है, क्योंकि अगर इसको मैं सिर्फ ऐसे ही छोड़ देता हूं तब तो एक नॉर्मल वेरिएबल हो गया। तो हम क्या करेंगे, मार्क्स के बाद स्क्वायर ब्रैकेट ओपन और क्लोज। ओके, इस तरीके से हमारा मार्क्स क्या हो गया, एरे हो गया। अब इसमें हमें पांचों नंबर स्टोर करना है, तो कैसे करेंगे, हम लिखेंगे I N T marks assign with, then curly braces में नंबर्स को स्टोर कर लो। सो पहला नंबर है हमारा 15, then comma again 18 comma 2 comma 19 comma 12, ये हो गया हमारा एक एरे क्रिएट हो गया। ये वन डायमेंशनल एरे है। अभी मैं आगे बताऊंगा एरे दो टाइप के, तीन टाइप के, कितने टाइप के होते हैं, क्या होता है, वो सब मैं आगे बात करूंगा। पहले मैं एक बार एरे क्रिएट करके आपको दिखा दूं, ठीक है। सो ये हमने एक एरे क्रिएट कर लिया मार्क्स नाम का, और जो हमारे पांच नंबर थे हमने स्टोर कर दिया। अगर पांच से ज़्यादा नंबर होते तो ऐसे हम कॉमा लगा लगा के उसमें स्टोर कर सकते थे, ठीक है। अगर मान लो और भी मार्क्स होते तो। तो पांच एलिमेंट हमने स्टोर कर लिया। अब यहाँ पे देखो ये सारे एलिमेंट सेम टाइप के हैं, इंटीजर टाइप के हैं। किसी भी एलिमेंट में हमारा आ, कोई भी एलिमेंट इंटीजर से अलग नहीं है। ऐसा नहीं है कि कोई एलिमेंट हमारा डबल टाइप का है, पॉइंट वाला या कोई स्ट्रिंग। तो ये हमारा एरे क्रिएट हो गया, राइट। अब ध्यान से समझना है इस चीज को। जब हमारा एरे क्रिएट होता है तो कंप्यूटर क्या करता है कि जितने भी हमारे एरे में एलिमेंट हैं सबको इंडेक्स दे देता है। तो जो हमारे एरे का पहला एलिमेंट होगा उसको सिस्टम हमारा कंप्यूटर इंडेक्स दे देगा जीरो, देन नेक्स्ट एलिमेंट को वन, देन नेक्स्ट एलिमेंट को two, then three and then four. तो यहां पे देखो हमारे एरे की साइज क्या है, एरे की लेंथ है फाइव, पांच एलिमेंट है, बट लास्ट वाले एरे का इंडेक्स, लास्ट एरे में लास्ट वाले एलिमेंट का इंडेक्स क्या है, फोर।
तो याद रखना इंडेक्सिंग हमेशा जीरो से स्टार्ट होता है। सो, पहले एलिमेंट का इंडेक्स क्या है? Zero, then one, then two, then three, last वाले का फोर। तो ये हमेशा दिमाग में रखना कि अगर एरे की साइज फाइव है तो उस एरे में लास्ट वाले एलिमेंट का इंडेक्स फाइव से कम फोर होगा। अगर एरे की साइज टेन है तो एरे में लास्ट वाले एलिमेंट का इंडेक्स टेन से कम एक नाइन होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि इंडेक्स जीरो से स्टार्ट हो रहा है। अगर किसी को एक कंसेप्ट ना समझ में आया हो ना तो मैं एक सिंपल एग्जांपल देकर समझाता हूँ। सपोज तुम्हारे घर में पांच लोग आने वाले हैं, तुम्हारी मदर ने बोला कि पांच चेयर लगा दो उनके बैठने के लिए, तो तुमने पांच चेयर लगाया, one two three four five, okay, total chair पांच है। फिर तुम्हारी मदर ने बोला कि ओके सारे चेयर्स को एक नंबर अलॉट कर दो कंसेक्यूटिव ऑर्डर में एक लाइन से, ठीक है, और नंबर जीरो से स्टार्ट करना। तो तुमने पहले चेयर पे नंबर लिख दिया जीरो, देन नेक्स्ट पे one, then two, then three, then four. तो ये जो चेयर नंबर एक तरीके से है ना, वही समझो एरे में इंडेक्स होता है, ठीक है। सो यहां देखो टोटल चेयर कितना है फाइव, बट लास्ट वाले चेयर का इंडेक्स कितना है फोर, क्योंकि इंडेक्स तुमने जीरो से स्टार्ट किया है। सो आई होप एक क्लियर हो गया होगा। और इंडेक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडेक्स का आगे हम यूज करने वाले हैं, ठीक, फाइन। तो ये हमने एरे क्रिएट कर दिया। अब इस एरे के एलिमेंट को हम प्रिंट कैसे करेंगे, इस हमारे हमारा जो एरे है उसके एलिमेंट को प्रिंट कैसे करेंगे? तो देखो सिंपल है, हम लिखेंगे system dot out dot print L N, okay. अब इस एरे में तो पांच एलिमेंट है, तुम इनमें से कौन सा एलिमेंट प्रिंट करना चाहते हो? 15, 18, 2, 19, 12, कौन सा? सपोज तुम 15 को प्रिंट करना चाहते हो, ठीक है, हमारा पहला एलिमेंट। तो 15 का इंडेक्स क्या है? 15 का इंडेक्स जीरो है। तो हम पहले एरे का नाम लिखेंगे, एरे का नाम क्या है? मार्क्स। देन स्क्वायर ब्रैकेट में जिस इंडेक्स का एलिमेंट हम प्रिंट करना चाहते हैं तो जीरो। अब हमारे एरे में जीरो इंडेक्स पे कौन सा एलिमेंट है? 15। तो इस लाइन में आउटपुट क्या आ जाएगा? 15 आएगा। ओके, चलो मान लो हम अब 19 प्रिंट करना चाहते हैं, तो कैसे करेंगे 19 प्रिंट करना हुआ तो सिंपल है, हम क्या करेंगे, एरे, एरे के बाद स्क्वायर ब्रैकेट ओपन क्लोज, और यहां पे इंडेक्स क्या देंगे 19 का। तो यहां पे देखो 19 का इंडेक्स क्या होगा, यहां पे 15 का इंडेक्स क्या था 0, 18 का 1, फिर अगला एलिमेंट 2 उसका इंडेक्स 2 ही है, देन 19 का 3 और 12 का इंडेक्स 4। तो हमें 19 को प्रिंट करना है तो इंडेक्स क्या देंगे मार्क्स में 3। तो अगर रन करोगे तो यहाँ पे आउटपुट क्या आएगा 19। उसी तरीके से हम 18 को कर सकते हैं, अगले लाइन में 1 इंडेक्स दे देंगे, देन 12 के लिए 4 दे देंगे। बट अगेन ये सही तरीका नहीं है प्रिंट करने का एलिमेंट को। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि अगर सपोज 100 एलिमेंट है तो और हर एलिमेंट को प्रिंट करना है, तुम 100 बार system dot out dot print लिखोगे तो इससे अच्छा तुम 100 वेरिएबल ले लिए होते। So this is not a good way. तो इसका सोल्यूशन क्या है? अगेन इसका सोल्यूशन है लूप। हम यहाँ पे लूप का यूज करेंगे।
सो, हम लिखेंगे फॉर फॉर लूप का मैं यूज करने जा रहा हूँ एंड then मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ I N T I और आई को मैं जीरो से इनिशलाइज कर देता हूँ। मैं जीरो से इनिशलाइज क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि हमारे एरे में जो पहला एलिमेंट है उसका इंडेक्स क्या है? जीरो, यानी हमें जीरो से स्टार्ट करना है। तो I assign with zero, sorry I assign with zero. अब हमें कहाँ तक जाना है? आई की वैल्यू हमें कहाँ तक ले जानी है? जीरो के बाद हमें वन, वन इंडेक्स को एक्सेस करना है, then two index, then three index, then four index. तो लास्ट में हमें फोर इंडेक्स पे जाना है। तो हम यहाँ कंडीशन देंगे I less than five, five हमारे एरे का लेंथ है, लेस देन मैंने दिया है, इक्वल नहीं लगाया है, ठीक है। आई लेस देन फाइव से क्या होगा? लूप सिर्फ फाइव तक चलेगा एंड then आई की वैल्यू को हर बार एक इंक्रीज कर देते हैं, तो आई प्लस प्लस। फिर अब यहाँ पे फॉर लूप के अंदर हम लिखेंगे system dot out dot print L N, फिर एरे का नाम क्या है? एरे का नाम है मार्क्स, और यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट में हम लिख देंगे आई, ठीक है। हो गया हमारा प्रोग्राम। हमारा सारे एरे के एलिमेंट क्या हो जाएंगे? प्रिंट हो जाएंगे। सो, अगर किसी को नहीं समझ में आया हो तो मैं इस चीज़ को एक्सप्लेन करता हूँ। uh, मैं थोड़ा सा फॉन्ट साइज इंक्रीज कर लेता हूँ, राइट। सो अब यहाँ पे देखो, सो, हमारे एरे में सबसे पहले फर्स्ट एलिमेंट का इंडेक्स क्या होगा? Zero, then one, then two, then three, then four. अब यहाँ देखो, जब कंप्यूटर फॉर में आएगा तो आई की वैल्यू कितनी है स्टार्टिंग में? जीरो। फिर कंडीशन चेक करेगा तो zero less than five, condition true, computer for के अंदर आएगा, क्या प्रिंट कर देगा? एरे का नाम मार्क्स और आई। आई में कितना है अभी? आई में देखो यहाँ जीरो हुआ था ना, तो जीरो। तो मार्क्स में जीरो इंडेक्स पे कौन सा एलिमेंट है? फिफ्टीन, तो पहला आउटपुट आएगा फिफ्टीन। उसके बाद अगर फॉर लूप नहीं आता तो मैं वीडियो का लिंक दे दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, जाके फॉर लूप समझ लो पहले। इस लाइन को एग्जीक्यूट करने के बाद फॉर लूप में अब कुछ नहीं बचा, तो कंप्यूटर फिर आई प्लस प्लस पे आएगा, अपडेशन पे। तो आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी? आई की वैल्यू जीरो थी ना पहले, तो प्लस प्लस क्या करता है? वैल्यू को एक बढ़ा देता है, तो आई की वैल्यू वन हो जाएगी। फिर कंडीशन चेक करेगा तो आई में वन है, तो one less than five condition true, फिर अंदर आएगा। अब मार्क्स और आई में कितना है? वन, तो देखो एरे में वन इंडेक्स क्या एटीन है ना, तो नेक्स्ट एलिमेंट एटीन प्रिंट करेगा। उसी तरीके से फिर हमारा कंप्यूटर आई प्लस प्लस पे जाएगा, तो आई की वैल्यू वन थी, अब इस बार क्या हो जाएगी? टू। अगेन कंडीशन चेक करेगा, two less than five condition true, फिर अंदर आएगा, तो मार्क्स और आई में कितना है? टू, तो एरे में देखो टू इंडेक्स पे क्या है? टू ही है ना, तो टू प्रिंट करेगा। उसी तरीके से जब आई की वैल्यू थ्री होगी तो नाइनटीन, एंड then आई की वैल्यू जब फोर होगी तो ट्वेल्व, और जब आई की वैल्यू फाइव होगी तो क्या हो जाएगा? हमारा कंडीशन देखो five less than five, condition false, बाहर निकल जाएगा। ठीक है, I hope ये, अ, एक सिंपल प्रोग्राम समझ में आ गया होगा कि एरे को कैसे हम क्रिएट करते हैं और उसके बाद एरे को हम किस तरीके से प्रिंट करते हैं। तो एक बार मैं इस प्रोग्राम को रन करके आउटपुट दिखा दे रहा हूँ। एक बार मैं इस प्रोग्राम को रन करके आउटपुट दिखा दे रहा हूँ। सो, अ, जस्ट अ मिनट, ओके, सो टर्मिनल में हम लिखेंगे Java C then C D Java then Java C. Compiler को हमने कॉल किया, प्रोग्राम का नाम क्या है, A B C dot Java, enter. कोई एरर नहीं है, अब रन करते हैं interpreter Java and then A B C. ये देखो हमारा आउटपुट आ गया। अच्छा सॉरी, मैंने प्रोग्राम को एक्चुअली सेव नहीं किया है, पुराना प्रोग्राम रन हो गया, ये मैंने सेव कर लिया, फिर से कंपाइल करते हैं। सो कंपाइल करते हैं Java C A B C dot Java and then Java A B C. So देखो 15, 18, 2, 19, 12 हमारे सारे एलिमेंट प्रिंट कर दिया, ठीक है। सो, ये तो हमारा था कि अगर हमें पहले से डेटा पता है जो हमें एरे में स्टोर करना है तब क्या करेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट है एरे में यूजर इनपुट कैसे लेंगे, बट उसको देखने से पहले एरे को थोड़ा सा और डिटेल में हम अच्छे से समझ लेते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया कि हम प्रोग्राम में एरे कैसे क्रिएट करेंगे, उसमें डेटा कैसे स्टोर करेंगे, बट अब थोड़ा सा थ्योरेटिकल पार्ट एरे का हम देखते हैं, ठीक है। सो एरे का मतलब क्या होता है पहले इसको समझो, फिर पूरा एरे का कंसेप्ट समझ में आ जाएगा, और जो मैंने एरे का डेफिनेशन लिखवाया था वो भी। तो इंग्लिश वर्ड एरे जो है, जाके इसको गूगल पे इंग्लिश वर्ड, प्रोग्रामिंग छोड़ दो, इंग्लिश वर्ड जो एरे है जाके गूगल पे इसकी मीनिंग सर्च करो तो इसका मीनिंग मिलेगा तुम्हें arrangement of similar things in a particular order. मतलब एक तरह की चीज़ों को अगर हम एक पर्टिकुलर ऑर्डर में अरेंज कर दे तो उसको हम एरे बोलते हैं। जैसे अगर एक लाइन से हमने चेयर लगा दिया, ऐसे 5 या 10 जितने भी चेयर हमने एक लाइन से अगर हमने ऐसे चेयर लगा दिया, देखो ये चेयर एक ही डायमेंशन पे है ना, सिर्फ एक्स एक्सिस पे बढ़ रहा है, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलेंगे, एक चेयर का एरे है, ठीक है। उसी तरीके से मान लो फुटबॉल है तुम्हारे पास, तुमने एक लाइन से ऐसा 4 फुटबॉल रख दिया, तो ये क्या हो गया, ये तुम्हारा फुटबॉल का एरे फॉर्म हो गया। आया समझ में? तो सिंपल एरे का मतलब क्या होता है, arrangement of few things in particular order. Okay, so I hope इतना सबको क्लियर हो गया होगा। सो, अगर तुमने एरे के डेफिनेशन पे ध्यान दिया होगा तो डेफिनेशन में मैंने क्या लिखवाया था, array is a data structure. मतलब एरे सिर्फ डेटा को एक पर्टिकुलर वे में स्टोर करने का, रखने का तरीका है। सो आई होप अब रिलेट कर पा रहे होगे, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे होगा क्या, जब हमारा कंप्यूटर इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करेगा तो ये चीज़ तुम्हें भी पता होगी कि जब, जब हमारा प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता है तो ये पूरा का पूरा एग्जीक्यूशन कहाँ होता है, कंप्यूटर की मेमोरी पे होता है। और मेमोरी में भी कहाँ, रैम, जो हमारा मेन मेमोरी है कंप्यूटर का। और मेन मेमोरी का बेसिकली दो पार्ट होता है, एक होता है हीप और दूसरा होता है स्टैक, ठीक है। तो हमारे प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन कहाँ पे होता है? स्टैक में होता है, ठीक है। अब स्टैक क्या होता है, हीप क्या होता है, वो तुम्हें जानना है ना, उसमें मैं जाऊंगा। तुम बस इतना अभी सिंपल जानो कि पूरे के पूरे हमारे प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन कहाँ होता है, हमारे मेमोरी पे होता है, रैम पे, ठीक है। प्रोग्राम क्या है? Program basically set of instruction है कंप्यूटर के लिए। कंप्यूटर, ये प्रोग्राम जो है, कंप्यूटर हमारा इस प्रोग्राम को लाइन बाय लाइन रीड करेगा और रीड करे के जो भी इंस्ट्रक्शन इसमें दिया गया है उसको फॉलो करेगा। प्रोग्राम का मतलब यही तो होता है, set of instruction for the computer. तो कंप्यूटर क्या करेगा, इस प्रोग्राम को रीड करेगा और हर लाइन में जो इंस्ट्रक्शन दिया गया उसको फॉलो करेगा, राइट। और ये इंस्ट्रक्शन फॉलो करते टाइम हमारा कंप्यूटर सारे काम कहाँ करेगा, रैम पे, मेमोरी पे। तो यहां आप देखो क्या होगा, जब कंप्यूटर इस लाइन को रीड करेगा, I N T marks assign with this. So अब एक चीज ध्यान रखना, कहीं भी अगर असाइनमेंट ऑपरेटर लगा रहता है ना, तो पहले असाइनमेंट ऑपरेटर के राइट हैंड साइड में जो लिखा है वो एग्जीक्यूट होता है और फिर वो वैल्यू लेफ्ट हैंड साइड वाले में स्टोर हो जाती है, ठीक है। तो इस लाइन में देखो यहाँ पे असाइनमेंट ऑपरेटर लगा हुआ है, यानी पहले इधर वाला पार्ट एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। सो अब देखो होगा क्या। सो, जब कंप्यूटर इस लाइन को रीड करेगा, मैं लाइन नंबर सिक्स की बात कर रहा हूं, ठीक है, इस लाइन को, तो करली ब्रेसेस में इतना डेटा आ, मैंने दिया हुआ है। जब कंप्यूटर इसको रीड करेगा तो कंप्यूटर क्या करेगा, रैम पे जाएगा और ये सारा डेटा इंटीजर टाइप का है ना, कितना है, one two three four five. तो कंप्यूटर रैम पे जाके एक लाइन से पांच मेमोरी लोकेशन जनरेट कर देगा रैम पे, one two three four five. अब हमारा रैम जो है ना, रैम जो है छोटे छोटे मेमोरी लोकेशन में बटा होता है। जो हमारा कंप्यूटर का रैम है, ठीक है, जो मेमोरी है, वो छोटे, बहुत सारे छोटे छोटे लोकेशन में बटा रहता है, ठीक है। देखो पूरा का पूरा रैम बहुत सारे ऐसे छोटे छोटे लोकेशन बटा रहता है, ठीक है। पूरा का पूरा हमारा कंप्यूटर का रैम ऐसे छोटे छोटे लोकेशन में बटा हुआ रहता है और हर लोकेशन का अपना एक यूनिक एड्रेस होता है। हाँ, जैसे मान लो इसका एड्रेस है जीरो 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 वन, इसका एड्रेस है जीरो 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 टू, फिर इसका जीरो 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 थ्री। इसी तरह हर लोकेशन का अपना यूनिक एड्रेस होता है। इसको ऐसे समझ लो जैसे एक शहर है, उस शहर में बहुत सारे घर हैं और हर घर का क्या है, अपना एक एड्रेस है, ठीक है। उसी तरीके से हमारे कंप्यूटर का रैम होता है। तो I hope इतना क्लियर हो गया होगा, ठीक है। सो जस्ट एक मिनट मुझे इसको रफ कर लेने दो, हटा लेने दो।
फाइन, सो इतना काफ़ी है। अब मैं यहाँ बताता हूँ। सो, हमारा कंप्यूटर क्या करेगा, जैसे ही इसको रीड करेगा वो रैम पे जाएगा और देखेगा एक लाइन से पांच लोकेशन कहाँ खाली है, तो पांच लोकेशन जनरेट कर देगा। ठीक है, वन टू थ्री फोर फाइव। और हर लोकेशन वही देखो चेयर वाले एग्जांपल से कनेक्ट करो, पांच चेयर तुमने लाइन से रख दिया था, वन टू थ्री फोर फाइव, तो ये चेयर का एरे फॉर्म हो गया था। अब कंप्यूटर ने यहाँ पे देखा पांच एलिमेंट है इंटीजर टाइप का, तो जाके पांच लोकेशन जनरेट कर दिया एक लाइन से, तो ये लोकेशन का एरे हो गया। और फिर कंप्यूटर क्या करेगा, हर लोकेशन को एक इंडेक्स दे देगा, पहले वाले को zero, then one two three four, और फिर हमारे ये जो एलिमेंट है एरे में उसको लाके स्टोर कर देगा। तो पहला एलिमेंट जो फिफ्टीन है उसको जीरो लोकेशन पे, देन एटीन को वन पे, then two, then nineteen and then twelve. इस तरीके से जो भी हमने एलिमेंट दिए थे वो हमारे एरे में स्टोर हो गया। ठीक है, ओके फाइन। अब क्या होगा उसके बाद, मैंने अभी बताया ना, जो भी राइट हैंड साइड में रहता है ये असाइनमेंट ऑपरेटर क्या करता है, उसको लेफ्ट हैंड साइड वाले में स्टोर कर देता है। तो राइट हैंड साइड में जो लिखा था उसको रीड करने के बाद कंप्यूटर ने कर लिया जो भी काम करना था, अब वो राइट हैंड साइड में, लेफ्ट हैंड साइड में आएगा। I N T marks, फिर क्या करेगा, एक और लोकेशन जनरेट कर देगा रैम पे कहीं, जिसका नाम क्या होगा, मार्क्स। ठीक है, और इस लोकेशन में ये जो नया लोकेशन जनरेट किया है जिसका नाम मार्क्स है, इसमें अब यहां ध्यान से देखो, ये जो हमारा एलिमेंट है ये सब कहाँ पे स्टोर हो रहा है, मार्क्स में ना, क्योंकि असाइनमेंट ऑपरेटर यही तो करता है, राइट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड वाले में स्टोर करता है। तो हमारा कंप्यूटर क्या करेगा, हमारे एरे का जो एड्रेस है, मान लो इसका एड्रेस हुआ जीरो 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 वन, ठीक है, ये फर्स्ट एलिमेंट का एड्रेस, क्योंकि बाकी सारे तो उसके बगल में है ना, अगर इसका पहले वाले का जो जीरो इंडेक्स है जीरो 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 वन हुआ तो अगले वाले का जीरो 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 टू होगा, उसके अगले वाले का जीरो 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 थ्री होगा। तो अगर एक का एड्रेस पता है तो बाकी का पता चल ही जाएगा। तो हमारा कंप्यूटर क्या करेगा, ये जो एड्रेस है हमारे एरे का उसको मार्क्स में स्टोर कर देगा जीरो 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 वन। सो इस तरीके से हमारा पूरा एरे क्रिएट होगा। और ये भी समझ सकते हो, जब हमारा कंप्यूटर इस लाइन को रीड करेगा तो रैम पे इतनी सारी चीजें होंगी। ठीक, अब जब हम एक्सेस कर रहे हैं, प्रिंट कर रहे हैं, अब इस चीज को ध्यान से समझना, रैम पे हमारा एरे जहां भी है उसका एड्रेस किसको पता है, मार्क्स वेरिएबल को पता है। यानी अगर इस एरे के किसी भी एलिमेंट को तुम्हें एक्सेस करना है तो मार्क्स से पूछना पड़ेगा। तो इसीलिए अब देखो जब हम प्रिंट कर रहे हैं तो for I N T I assign with zero, फिर I less than five condition true, computer loop में आया, और system dot out dot print L N, हमने पहले मार्क्स लिखा, मतलब एरे का एड्रेस देखा, और उस एड्रेस पे जाके आई, आई में अभी जीरो है ना, तो जीरो इंडेक्स का एलिमेंट यानी फर्स्ट टाइम फिफ्टीन प्रिंट करेगा। जब आई की वैल्यू वन हो जाएगी तो क्या प्रिंट करेगा? 18, फिर 2, फिर 19, फिर 12। सो आई होप समझ में आ गया होगा कि पूरा एरे का कंसेप्ट काम कैसे करता है, इसको हम एरे बोलते क्यों हैं, ठीक है। सो जस्ट 1 मिनट, मैं इसको थोड़ा सा हटा लूँ। तो ये तो था कि अगर हमारे पास, हमारे पास पहले से डेटा अवेलेबल है जो एरे में स्टोर करना है तो कैसे स्टोर करेंगे। बट क्वेश्चन ये आता है कि अगर हमें यूजर इनपुट लेना है एरे में तो कैसे लेंगे। सपोज हमें 5 या 6 स्टूडेंट हैं, उनका मार्क्स यूजर इनपुट लेना है, ठीक है, एरे में, तो एक चीज़ कैसे करेंगे हम, तो इसको हम लोग, अ, नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। अगला जो मैं वीडियो रिकॉर्ड करूंगा उसमें हम लोग यूजर इनपुट के बारे में बात करेंगे कि एरे में यूजर इनपुट लेंगे। Fine. So, uh, this is all for today. Uh, thank you for watching this video and, uh, do subscribe this channel and like this video.